वी हम भी वाट्साव मरे हमस्कार मेरे प्यारे प्यारे दोस्तो को मेरे नमस्कार आप सब कैसे हैं और आज जैसा कि हमने आपको के पहले 1 एक वीडियो में बता दा चावात घ्ला की जिस हमको क्या पढ़ना है स्क्राइज़ी बनाके चलेंगे क्योंकि हमारे पास time बहुत कम है उसी साब से हमें अपना syllabus का analysis भी करना होगा क्या हमें क्या पढ़ना है कैसे पढ़ना है क्या हम सारा syllabus एक बार में खतम कर पाएंगे क्योंकि जो हमको given time है वो केवल 3 months का है तो बेटा 3 months में आप क्या पूरा syllabus compile कर पाएंगे तो अगर इमानदारी वाली बात की जाए तो उत्तर आएगा नहीं तो फिर क्या किया जाए हमको syllabus को अच्छे से समझना होगा पुराने papers को उठा कर देखना होगा कि कि सीरी से या किस conceptual method से या किस concept से सबसे ज्यादा questions पूछे गए किस topics से किस unit को सबसे ज्यादा हमको priorities देन है यह पूरा का पूरा syllabus है चली खेर वह अलग बात है अभी हम स्टार्ट करते हैं और एक एक बात ध्यान से समझते हैं इसलिए तो को यहाँ पर क्या लिखा है वाट टू स्टड़ी हमें पढ़ना क्या कुल मतलब जो हमारा total syllabus है वह क्या क्या है तो सबसे पहले animal phylum animal phylum प्रोटोजुआ, पौरी फेरा, निडेरिया, आर्थ्रोपोडो यह वो questions हैं जिनको आप हर paper में देखोगे बेटा चाहें आप TGT देने जा रहे हो केंद्री विद्याले का TGT या TGT देने जा रहे हो या नवोदे विद्याले का देने जा रहे हो या DSSSB का देने जा रह हो तो आपको इस section से animal phylum से questions मिलेंगे ही मिलेंगे क्योंकि एक बहुत huge एक बहुत ही broad section है unicellular to multicellular non-cordates to chordates इनसे बहुत सारे question आते हैं किस-किस तरह के question cytology मतलब cell biology cytology का मतलब क्या होता राजा बेटा cytology बोले तो cell biology अब cell biology में क्या क्या DNA RNA कोशिका के अंग आप यह मत समझेगा कि सर सब कुछ English में लिखा हुआ है तो जो हिंदी वाले बच्चे वो घबरा जाएं कि हमें कैसे clear होगा आप उसके लिए परिशान ना हो ना लिखा जरूर आपको English में मिलेगा लेकिन हम दोनों भाषा का प्रियोग करेंगे हिंदी भी बोलेंगे और English भी बोलेंगे Molecular Biology मतलब बिटा DNA, RNA, Cistron, Codon, Recon, DNA, Replication, Transcription, Translation, Transformation ये इनसे क्वेशन क्योंकि Molecular Biology केंद्री विद्याले का नवोदे विद्याले का और UPTGT का तीनों का बड़ा ही प्यारा टॉपिक है बहुत सारे क्वेशन बायोटेक से पूछे जाते हैं और वो बायोटेक इसी में इंक्लूड किया जाता है आपकी अब मतलब नोचना कि बायोटेक के अलग से ब्रांच ना वो इंक्रेस को मॉलिकिलर में की एड कर दिया जाता हो ठीके बेटा बात समझ में आई की नहीं अब आ जाते है एनिमल झेचन एंनिमल नुट्रीस्अं क्या ब्wright प्रोटीन कार्बोहाइड्रेट फाइबर मिनरल्स विटामिन यह सारे के सारे सेक्षन किसे आते हैं एनिमल नूट्रीशन से फिर आते हैं विटाम किसमें हैं उमन फिजियोलोजी पे शवशन तंतर मतलब रेस्पिरेटरी सिस्टम पाचन तंतर डेजस्टिव सिस्टम नर्वस सिस्टम इम््यूughन सिस्टम एक्स्क्रेटरीसस अंडोक्राइन सिस्टम इनसे बहुत सारे questions पूछे जाते हैं, हमें वो questions cover करने होगे, ठीक, next फिर दोखो बिटा, virus virion में क्या अंतर है कौन non-living है कुछ में थोड़े बहुत living characteristics पाये जाते है, क्या living characteristics है, क्या non-living characteristics है, अभी बिटा जो TED का एक paper हुआ था उसमें पूछा गया था कि virus का एक ऐसा character बता दीजिए जो non-living है, तो इसका उत्तर होगा बिटा, कि virus can be crystallized जिन बच्चों ने दिया होगा उनको पता होगा, फिर आजओ bacteria, lichen, ये क्या है बिटा, they are called in biology lower plants, इनको क्या कहते हैं, बिटा, lower plants इनसे बड़े question पूछे आते हैं, lower plants नहीं कि virus bacteria, lichen, algae, fungi, fungi algae, fungi हमने लिखा नहीं है, आप समझ लिजेगा यहाँ पर हमने algae, fungi लिखा नहीं है ठीक है, क्योंकि algae, fungi को economic importance में शामिल कर दिया है ठीक है, अब आजाओ economic importance, आप पूछो कि economic importance क्या है, economic importance कौन से bacteria, कौन सी algae, कौन सी fungi हमारे लिए helpful है, हम इन से क्या economically पराप्त कर सकते हैं जिससे हम लोग वड़ते हैं, जेलेडियम gracilaria, कुछ red algae हैं, जो हम लोगों की मच्छर मारने वाली दवा बनती है, वो ठीक है agar agar, हैं, और क्या बोलते हैं, वो जो हम लोगो laminaria से निकालते हैं, kelp बोलते हैं, दुनिया भर की चीज़े हैं, खैर उससे अभी हम नहीं पढ़ेंगे, अभी रेके करके सब चीज़ों को देखते चलेंगे, फिरा जो बेटा bryophyta, most important, teridophyta, super most important, gymnosperm, super super, super, super most important, चीज़ों में क्या पूछा जाता है, एंज़ों के खुद के कोई question नहीं होते हैं, बस एंज़ों के सीधे question जो होते हैं, वो उनके family से related होते है, crucifery का characteristics बताएं, सबसे ज़्यादा जो पूछी जाती family that is composite बेटा, composite आपको पूरी तयार होनी चाहिए, crucifery पूरी तयार होनी चाहिए, मालवेसी पूरी तयार होनी चाहिए, सोलेनेसी पूरी तयार होनी चाहिए, यह चार families ऐसी है, जिनसे सबसे ज़्यादा questions आते हैं, आपने सुन लिया होगा और समझ भी लिया होगा, तो plant families cover हो गई, gymnosperm हो गया, टाइडोफाइटा, ब्राइडोफाइटा, economic importance हो गया, अच्छा morphology जर्ड, तनापत्ती, वर्नेशन, वेनेशन, मोनोकॉट, डाइकॉट, प्ल्यूम्यूल, यह सारी की सारी छोटी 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 चीजे यानि की फिलो टैक्सी, बहुत सारी चीजे हम लोगों ने पढ़ी हैं, फिलोड, क्लैडोड, यह सारे question किसे पूछे जाते हैं, morphology से, जो बच्चे प्रथम बार हम से जुड़ रहे हैं, कत्ताई ना घबराएं, बिलकुल ना घबराएं, पुराने वीडियोज एक बार थोडोली देख डालें, और इस batch को जोइन करें, अगर उनको लगता है, किसी प्रकार का कोई दबाव नहीं है बेटा, अगर आपको लगता है कि यह batch मेरे लिए helpful हो सकता है, कुछ बच्चे मेरे से बार-बार मैसेज करके वाट्शेप के थूँ यह कहना चाहरा है, कि सर क्या आप पूरा स्लिवर्स करा देगे, फिर थोड़ा से मुझ को अजीब भी लगता है, लेकिन फिर होता है कि आदमी को सच बोलना चाहिए, इसलिए मैं सच बोलता हूँ, साफ बोलता हूँ, तो बैटे देखो, त्री मंद्स के अंदर आप पूरी बायलोजी को कंपाइल नहीं कर सकते हैं, ये तो सच बात है, सब जानते हैं, कोई नहीं बात नहीं है, तो ऐसे में क्या कर सकते हैं, हम जादा से जादा क्या लगाएंगे, क्वेश्चन और आंसर, किसके आधार पर कैसे लगाएंगे, सबसे जादा हम लोग एमसी क्यूस पर फोकस करेंगे, क्योंकि mcqs ही हमारे आगे आने वाले questions का base होगा अगर हम यह कहते हैं कि अगर आपने 100 questions लगाए हैं तो उन 100 questions में से आपको paper में 10 questions भी मिल जाए तो हम फिर उस हिसाब से फिर theory को prefer नहीं करेंगे हम questions को भी prefer करेंगे हाँ लेकिन concept भी नहीं छूटने चाहिए ग्यान भी पूरा होना चाहिए जो चीजें हमको लगेंगी कि यह आपको नहीं आता है या आप उसको अपने ढंक से नहीं पढ़ पा रहे हो वो हम आपकी compile करेंगे ठीक है चलो खेर अब आज आओ बिटा plant embryology अब पूछेंगे आप embryology क्या होता है हिंदी में नहीं बोलते हैं बीजांड यानि कि endo sperm भूण कोश भूण पोश कितने तरह के endo sperm होते हैं चलोजोगेमी मीजोगेमी पोरोगेमी यह सब चीजें आपने पढ़ा होगा टेस्टा टेगमेन उसमें आता है शरुजें कोशन बड़े पूचए जाते हैं ठीक है तो इनसे हम लोग सारी की सारी चीजे कवर करेंगे कि inner layer क्या होती है outer layer क्या होती है tegment क्या होता है testa क्या होता है ये सारी की सारी चीज इस में embryology यानि कि यहां पर हम मियोसिस माइटोसिस देखेंगे जो पौदों में बीजांड में होती है ठीक है अब आजा बिटा इकोलोजी इकोलोजी में तो कुछ कहने नहीं नहीं इकोलोजी का तो बेस्ट पोर्शन अल्रेडी पढ़ाई हुआ है अनकेडमी पर और यहां पर दोनों जगे लेकिन फिर भी क्योंकि अब हम एक पेड़ बैच चला रहे हैं तो इस वज़े से हम वहां पर उसको और अच्छे से करने का प्रयास करेंगे तो इकोलोजी भी पूर कोश्चन है उनके पास वही घुमा फिरा के पूछाैंगे लेकिन बच्चों को लगता है कि यह छूट रहा हमारा यह सेक्टर ऐसा हों को नहीं समझ में आता कि मोनो हैब्रीड क्रॉस क्या है डाई भी है मेंडेलियन जैनेटिक्स क्या है तो उसके लिए आप कतही ना गब रहा है हम एक एक करके चोटे-चोटे विडियो में सब कर देंगे and then finally we have to come on plant physiology बुले तो photosynthesis बूले तो transpiration बूलिये फिर जैसे की फिर transportation बॉलना पडला है न तो बड़ बढ़ सूचना परता है Diffusion Osmosis Boron क्या काम करता है Root को कौन मजबूत करता है Macro Elements क्या है Micro Elements क्या है DPD क्या है आपने पढ़ा होगा जिसने पढ़ा होगा वो सारी चीज़े समझ रहा होगा तो अब आजब Plant Physiology में Photosynthesis Photosynthesis में Crab Cycle है Crab Cycle हो गई और Glycolysis हो गई इनमें बच्चे हमेशा Confuse रहते हैं कि Finally ATP कितने बनते हैं हम आपको एक एक चीज़ इसमें Clear कर देंगे आपको कतव कोई Confusion नहीं होगा तो ये है बिटा कुल हमारा 2016 में आने वाला 2016 नहीं बोलना चाहिए वैसे तो ये 2020 चला है लेकिन ये एक्जाम हमारा 2016 से हेल्ड है ठीक है तो हमको इसको तयार करना है कितने सारे दिखने टॉपिक्स ध्यान दीजे थोड़ा सा बेटा ध्यान दीजे एनिमल फाइलम एक साइटोलोजी दो मॉलेक्ल अबलोजी तीन एनिमल नूट्रिशन चार हिमन फिजोलोजी पाँच इसको एक ही में कमबाइन कर दो छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा तेरा चौदा पंदरा सोला सत्रा और इनके अंदर भी बहुत सारे टॉपिक है छोटे छोटे ठीक है तो हमको सबसे जादा फोकस किस पे किस पे करना है बेटा स्लेबस खतम करने पे फोकस नहीं करना है कि हमें स्लेबस खतम करना है हमको स्लेबस खतम करना है स्लेबस खतम करने की बहुत जल्दी हो हमको कि हमको हाँ भाई स्लेबस खतम हो जाना चाहिए सर समझ में भले हमको कुछ ना है ठीके ना, हमें Sleigh Bus पे focus नहीं करना, हमको focus किस कि के करना है? क्या हमारे concept clear हुए? क्या हमारे questions निकलने लगे? क्या हमने जो पढ़ा है उन से हमारे questions solve होने लगे? क्या हम पहले, जब हम 100 question attempt करते थे तो 50 कर पाते थे? क्या हम 70 तक पहुंचे? क्या हम 80 तक पहुंचे? इस पे focus कर करना है quantity पे focus नहीं करना है ठीक है बहुत सारे बच्चे जुड़ चुके हैं दीरे-दीरे करके जुड़ रहे हैं एक ग्रूप बना देंगे वाट्सेप पर और उनको वाट्सेप पर देखें मैंने आपसे पहले भी बताया था केवल 50 बच्चों का ही चैन किया जाएगा इसमें इसे जद्याद नहीं लेंगे ठीक है पचास बच्चों का ही एक बनाकर रखेंगे और अच्छे से वीडियो को बनाएंगे भी ऐसा नहीं कुझे हो सकता है यह दुबारा TGT की परिच्छा ना कराए माध्भिमिक परिशत ऐसी कंडिशन में इसको हम अपना अंतिमलक्ष मांते हुए इसको हमको इस बार क्लिएर करना ही करना है आई मेरी बात समझ में ठीक है क्योंकि आप से काफी दूर बैठे हुए हम आप बहुत सारे नहीं बता सकते हtz मतलब हर सकते हम पीट उप तपाथ आप स्वताह बढ़ लीजेगा और जो हम आपके लिए टॉपिक छोड़ेंगे अविसली वो हलके टॉपिक होंगे चोटे टॉपिक होंगे और जो हाड टॉपिक से उनको हम कवर करने की रिस्पॉंसिबिलिटी लेते हैं ठीक है एक्जाम क्योंकि तीन महिने के अंदर होने की बात की गई है तो कम से कम कोशिश करेंगे कि हमारा परसिस्टेंस धाई मैने तीन मैने तक चले अब बाकि अगर एक्जाम पहले हो जाता है तो और अची बात है या बात में हो जाता है तो अभी कोई दिक्कत नहीं है सब सर्वाइव करते रहेंगे एक एक चीज का करते चलिएगा अनकेडमी पर जितने वीडियो हमको भी देखते रहेंगा कोईशन जादा से जादा लगाएगा मेरे हिसाब से जो मेरा अगर मैं इस परिक्षा में उपस्तित होता तो मेरा टार्गेट होता कि अगर हमको तीन महीने मिलते हैं अब तो तीन नहीं रहें वैस कि जब मैं परिक्षा देता था सीपी एमटी चलता था सीपी एमटी कंबाइंड प्री मेडिकल टेस्ट ठीक है तो इस परिक्षा में जब मैं सामिल होता था तो बाइलोजी के एक मंत में कम से कम तीन हजार से ज्यादा कोशन लगा डालिए बटा और कोशन आपको कुछ होगी मैंने आपको पहले ही बुक्स के बारे में बता दिया बच्चे बार बार पूछते हैं देखो बेटा रमेश गुपता आर के गुपता और एंपी कोशिक बेस्ट बुक है ठीक है इसके पीछे के सारे क्वेश्चन लगा डालिए अगर आपको नहीं समझ में आता थिय पीछे के लगा डालिए यह क्या हो गया यह थियूरी की बुक होगी बेटा अब अगर हम बात करें कि हमें आपजेक्टिव की कौन सी बुक खरीदनी चाहिए तैस आर के पिल्लाई आर के पिल्लाई की जोलोजी की और इनकी बाट्टनी की जब लाओ गयो तो देट इस एम स 200 रुपए की कितावें हैं अगर आप इनको ले आओगा गलत चीज उठा लाए तो फिर आप परिशान हो जाओगे और यह भी अपने इसाब से डिसाइड करें ना कि आप हिंदी में पढ़ना पसंद करते हो या इंग्लिश में मेरे कहने पर मात आना you have to know what is your ability तुमको पता करते चलिए चीजों को अभी टाइम है आपके पास मैं कहता हूं कम से कम दो से दो से धाइ महीना तो है अभी आपके पास क्योंकि मुझे नहीं लगता है कि मार्श में करा पाइंगे उससे आगे बढ़ाएंगे बढ़ाएंगे ठीक है तो कोशिश कीजिए कि इन दो से बढ़ता जाएगा selection की और ठीक है न पूरी बात आपको समझ में आ गई होगी जो भी confusions हैं जो भी बात करनी हैं comments में आप जाके बात कर सकते हैं और जो batch की details हैं वो भी हम वहीं पर डाल देंगे देख लिजेगा हर एक PDF आपको जो यहां पर पढ़ाते हैं यह वहीं पर हम provide करते रहेंगे thank you so much goodbye good night